हेलो दोस्तों, मैं विकास अपने यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, हमने पिछले वीडियो में देखा था कि कैसे हम एक अच्छे बिजनेस को खराब टाइम पर खरीद सकते हैं, क्योंकि इन्वेस्टमेंट मंदी में ही होती है, तभी तो हम अच्छा रिटर्न कमा पाते हैं। लेकिन सबसे ज़रूरी है हमारी कैपिटल को सेफ रखना। तो आज हम बात कर रहे हैं हैप्पीएस्ट माइंड की। ये एक आईटी सेक्टर का स्टॉक है, आप सभी लोगों ने इसका नाम सुना होगा। 2020 में ही इसका आईपीओ साढ़े तीन सौ रुपये पर आया था। उसके बाद इसने साढ़े तीन सौ से लेकर पंद्रह सौ अस्सी रुपये तक की रैली की। इतना रिटर्न देखकर बहुत सारे लोग ऊपर के लेवल्स पर भी बैठे हुए हैं। अभी ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से लगभग 44% डाउन है। तो अब हम डिटेल में समझते हैं कि इसमें क्या-क्या दिक्कतें चल रही हैं और क्या हमें इस स्टॉक में अब इन्वेस्ट करना चाहिए या अगर हम इन्वेस्टेड हैं तो क्या हमें होल्ड करना चाहिए। सबसे पहले हम इसके वीकली टेक्निकल चार्ट का ओवरव्यू ले लेते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख सकते हो कि सितंबर 2020 में ये साढ़े तीन सौ रुपये पर लिस्ट हुआ था। उसके बाद इस स्टॉक ने लगातार एक बहुत बड़ी रैली की। जुलाई 2021 आते आते ये पंद्रह सौ अस्सी रुपये तक चला गया। इसके बाद ये लगातार डाउन ट्रेंड में है। इसने पहली बार सपोर्ट बारह सौ रुपये पर लेने की कोशिश की, लेकिन यहाँ पर बात नहीं बनी। उसके बाद आगे इसने एक हज़ार रुपये पर फिर से सपोर्ट ली, लेकिन वो लेवल्स भी टूट गए और फिर इसकी गिरावट लगभग आठ सौ रुपये के आसपास आकर रुकी। अभी की बात करें तो ये स्टॉक तीन बार आठ सौ रुपये के आसपास सपोर्ट ले चुका है। वहीं एक हज़ार रुपये एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो आठ सौ रुपये का सपोर्ट फ्यूचर में टूटेगा या नहीं टूटेगा ये तो टाइम ही बताएगा। अगर आगे कंपनी में सुधार आते जाएं तो हो सकता है कि यहाँ से रिवर्सल आ जाए, नहीं तो ये लेवल्स भी टूट सकता है। हम एंट्री कहाँ लें इसकी चर्चा हम स्टॉक के फंडामेंटल समझने के बाद करेंगे। एक नज़र डालने वाली बात यह है कि market average everything in advance. इसका मतलब यह है कि इसके आईपीओ से लेकर आठ नौ महीने में ही स्टॉक प्राइस ने फाइव एक्स रिटर्न कर दिया था। अब अगर इतने ज़्यादा रिटर्न इतने कम टाइम में मिल जाए तो हो सकता है कि स्टॉक कुछ टाइम के लिए टाइम पास भी करे। ऐसा नहीं हो सकता कि स्टॉक हमेशा कंसिस्टेंट रिटर्न दे। हो सकता है कि कोई स्टॉक दो, पाँच या दस साल कोई भी रिटर्न ना दे, फिर एक महीने में इतना रिटर्न दे दे कि सब बराबर हो जाए। फंडामेंटल की बात करें तो हैप्पीएस्ट माइंड एक आईटी सेक्टर की कंपनी है। नंबर्स पर जाने से पहले हम एक बार इसके प्रमोटर अशोक सूता जी को जान लेते हैं। हैप्पीएस्ट माइंड की शुरुआत करने से पहले अशोक सूता जी माइंडट्री में को फाउंडर थे और उससे पहले इन्होंने तेरह साल तक विप्रो में एज ए एमडी काम किया। तो विप्रो में इतने लंबे समय तक काम करने के बाद अशोक सूता जी और इनके एक को फाउंडर ने मिलकर माइंडट्री की शुरुआत की। अशोक सूता जी को हमेशा एग्रेसिव अप्रोच के लिए जाना जाता है। इनका मानना है कि अगर हमें जल्दी ग्रोथ करना है तो हम दूसरी आईटी कंपनीज को एक्वायर कर सकते हैं। तो माइंडट्री में इनसे एक गड़बड़ हो गई। इन्होंने सर्विस सेक्टर जो कि मेनली आईटी कंपनीज का काम होता है उसे छोड़कर एक प्रोडक्ट बेस्ड कंपनी को एक्वायर किया। वहां से इन्हें लगभग 200 करोड़ का लॉस हुआ, जिसके कारण इन्हें माइंडट्री को छोड़ना पड़ा। इसके बाद इन्होंने 2011 में हैप्पीएस्ट माइंड की शुरुआत की। अभी भी इनका अप्रोच सेम ही है, ये एग्रेसिव एक्विजिशन करते हैं, लेकिन जो पास्ट में इन्होंने गलती की थी उससे सबक लेकर आज जहां दूसरी आईटी कंपनी केवल रेगुलर बिजनेस जो सर्विस वो इतने सालों से दे रही हैं उन्हीं पर फोकस कर रही हैं, वहीं happiest mind AI machine learning तथा दूसरी तरह की एडवांस टेक्नोलॉजी में काम कर रही हैं। अब हम नंबर्स पर नज़र डालते हैं और दो तीन बड़ी दिक्कतें जो कंपनी में है उसे समझते हैं। हैप्पीएस्ट माइंड तेरह हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ की मार्केट कैप के साथ एक मिड कैप कंपनी है। स्टॉक का पी अभी लगभग इकसठ का है, वही इंडस्ट्री का पी चालीस का है, तो हम कह सकते हैं कि अभी भी स्टॉक थोड़ा ओवर वैल्यूड है। क्वार्टरली रिजल्ट की बात करें तो लगभग छह क्वार्टर्स जून 2022 से अब तक सेल्स में कोई खास बढ़ोतरी नहीं है, उसी के साथ प्रॉफिट भी लगभग सेम ही है। हालाँकि लास्ट क्वार्टर से सेल्स थोड़ी बढ़ी है, लेकिन प्रॉफिट वही है, जिसका रीजन है operating profit margin. Last quarter में ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 23 परसेंट का था, जो इस क्वार्टर में कम होकर 19 परसेंट हो गया है। ईयरली सेल्स पर नजर डालें तो 2012 से 2023 तक हमें सेल्स में मैसिव ग्रोथ नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट भी ठीक ठाक बढ़ रहा है। अभी कंपनी पर बोरोइंग्स बढ़ी हैं, उसी कारण इंटरेस्ट जो कंपनी लोन के अगेंस्ट में देती है वो भी लगातार बढ़ रहा है, जो एक दिक्कत वाली बात है। कर्ज की बात करें तो पाँच सौ उनतालीस करोड़ का कर्जा भी कंपनी के ऊपर है। आमतौर पर IT sector की कंपनीज पर लोन नहीं होता है, पर जैसा कि मैंने पहले बताया था कि अशोक सूता जी एग्रेसिव अप्रोच में बिलीव करते हैं, इसी कारण ये दूसरी कंपनीज को एक्वायर कर रहे हैं, इसी कारण उन्हें लोन की जरूरत पड़ रही है। लेकिन यहाँ दिक्कत वाली बात यह है कि आप डिविडेंड पे आउट देखो जो लगभग छत्तीस परसेंट के आसपास है, तो अगर आपको एक्सपेंशन करना है तो डिविडेंड देने की क्या जरूरत है, आप उसी पैसे से भी एक्सपेंशन कर सकते हो। अब लास्ट में शेयर होल्डिंग पर नजर डालें तो प्रमोटर के पास इक्यावन पॉइंट पैंतीस परसेंट की होल्डिंग है, जो लास्ट क्वार्टर में तिरपन पॉइंट चौबीस परसेंट की थी। अब प्रमोटर शेयर होल्डिंग लगातार कम कर रहे हैं, जो एक नेगेटिव साइन होता है, लेकिन बेची गई होल्डिंग एफ I I और डी I ने खरीदी है। पब्लिक के पास यहाँ thirty eight point nine four percent की होल्डिंग है। तो हम कंक्लूड करें तो यहाँ बहुत बड़े इश्यू नहीं है, टाइम के साथ ये रिजोल्व भी हो जाएंगे। अब लास्ट में हम इन्वेस्टमेंट की बात करें तो यहाँ कुछ इंपॉर्टेंट लेवल्स हैं जो मैंने पहले बताया था। आठ सौ रुपये एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, अगर आपका इन्वेस्टमेंट का मन है तो आप आठ सौ रुपये के आसपास एंट्री ले सकते हैं। यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस होगा टू परसेंट, मतलब सात सौ चौरासी रुपये। आठ सौ रुपये से ऊपर स्टॉक अपना तथा सात सौ चौरासी रुपये से नीचे रुकना नहीं, बस यही दिमाग में रखकर एंट्री लेना। दूसरे केस में अगर ये ब्रेकआउट दे तो एक हज़ार तीस रुपये का लेवल एक इंपॉर्टेंट लेवल है। यहाँ स्टॉक ने बहुत बार रेजिस्टेंस फेस किया है, तो जैसे ही एक हज़ार तीस टूटे तो एंट्री ले लो और यहाँ से भी टू परसेंट का स्टॉप लॉस, मतलब एक हज़ार नौ पॉइंट चालीस पैसे। एक दो बार दो दो परसेंट दे भी दोगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अगर आप प्लान के साथ जाओगे तो अच्छी क्वांटिटी में जाओगे और आपके पैसे भी बच जाएंगे। अभी के हिसाब से मुझे ऐसा लग रहा है कि कोशिश करने में कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप सोचो कि जब शहर की सभी ट्रैफिक लाइट ग्रीन हो जाएंगी तो ही मैं गाड़ी लेकर निकलूंगा, तो ऐसा होने वाला नहीं है। अगर आप दो परसेंट के डर से एंट्री नहीं लोगे तो रिटर्न कैसे कमाओगे? एक दो बार लॉस होगा ही, बट धीरे धीरे करके प्राइस आपके बाइंग लेवल से बहुत दूर निकल जाएगा और आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ बड़े बड़े मूव पकड़ पाओगे। तो मेरे कहने का मतलब ये है कि डरने वाली कोई बात नहीं है, अगर आप मेरी बात मानो या ना मानो, लेकिन अगर आपके पास ट्रेड लेने से पहले एंट्री और एग्जिट पॉइंट फिक्स हैं, टारगेट भले ही ना हो, तो आपको डर नहीं लगेगा। अभी हैप्पीएस्ट माइंड 43% डाउन है, अगर सब अच्छा हो तो ये आपको डाउन क्यों मिलेगा, तो आप एंट्री कहाँ लोगे? मैं केवल हैप्पीएस्ट माइंड की ही नहीं बता रहा हूँ, ये एक जनरल साइकोलॉजी है। अगर स्टॉक अच्छा है आपके पास प्लान है, स्टॉक स्पॉट पर है, तो भाई एंट्री के बारे में अब नहीं तो कब सोचोगे? बिना एंट्री के प्रॉफिट कैसे मिलेगा? तो आज के लिए इतना ही। वैसे ये केवल एजुकेशन पर्पज़ के लिए था, यहाँ कोई भी बाय सेल रिकमेंडेशन नहीं है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।